कारा कार्ट से पवन सिंग की उमीद्वारी लालू यादव की साजिश देरी में बोले उपेंदर कुश्वा इन पर कारेवाई करना भाजपा का काम चुनाब में एंडिये एक तरफा जीतेगा आप दीख रही है दखबरदार न्यूस ये न्यूस चैनल नहीं आपकी आवाज है आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना जुका सकता है हम करते हैं सब को खबरदार देरी में शनिवार को एंडिये केंडिडेट उपेंद्र कुश्वा ने कारकार्ट सीट से भोजपरी स्टार पवन सिंग की निर्दली उमीदवारी को लालू यादब की साज़िश करार दिया उन्होंने कहा के लालू यादब जो भी उनके खिलाफ कर सकते हैं वो कर रहे है उनकी साज़िश को लोग समझ रहे हैं कि इससे किसका फायदा हो सकता है किसका नुकसान हो सकता है उपेंद्र कुश्वा ने कहा के लालू पहले भी उनके रास्ते में काचा बोते रहे हैं आगे भी बोते रहेंगे लेकिन बिहार की जंता उनके जहांसे में नहीं आने वाल साथ ही अपने राजनीतिक विरोधियों पर कटाक्ष भी किया चुनाब में एंटी एक तरफा जीतेगा वही कारकार्ट सीट से पवन सिंग की निर्दली उमीदवारी के बाद भी बीजेपी के कारेवाई नहीं करने पर उन्होंने कहा कि भाजपा उन पर कारेवाई करेगी न पर छोड़ दीजिए इन सब का कोई मतलब नहीं है कुश्वा ने कहा कि सवर्ण समाज भी समझ रहा है कि क्या उचित है क्या अनुचित है सब लोग समझ रहें कोई डायवर्ट नहीं होने वाला है एंट ये एक तरफा चुनाब में जीतेगा मंत्री के रूप में अपने उ काटन भी उन्हों नहीं किया कहा कि जब वो मंत्री थे तब कारकाट शेत्र से संबंध रखने वाले हसारों बच्चों का नामांकन देश के विबिन केंद्री विद्यालों में करवाया अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजिनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं प्लीज विजिट ता मांटेन केफे एंड बेकरी फॉर फास्ट खूड नियरबाइ सुहागी बाइपार